हे दोस्तों, welcome back. तो आज के इस वीडियो में हम इन कंपास के बारे में डिटेल में समझेंगे जो हमारे compass surveying के अंदर यूज होते हैं। तो compass surveying के अंदर मेनली दो टाइप के कंपासेस यूज होते हैं। फर्स्ट आता है हमारा prismatic compass और सेकंड आता है हमारा surveyor compass. तो आज के इस वीडियो में हम prismatic compass को पूरा डिटेल में समझेंगे कि prismatic compass में कौन कौन से पार्ट्स क्या होते हैं, उनके नाम क्या होते हैं, उनका यूज क्या है और prismatic compass का जो एडजस्टमेंट है उसे कैसे सेट किया जाता है। ये सारी चीजें हम इस वीडियो के अंदर पूरा डिटेल में समझेंगे। तो इसलिए इस वीडियो को पूरा एंड तक देखना, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको पूरा डिटेल में एक्सप्लेन करूंगा कि prismatic compass होता क्या है, उससे रीडिंग किस फॉर्म में और कैसे ली जाती है। ये सारी चीजें हम इस वीडियो के अंदर पूरा डिटेल में समझेंगे और prismatic compass को एडजस्ट कैसे किया जाता है। तो सबसे पहले हम एक बेसिक थ्योरी समझ लेते हैं prismatic compass से रिलेटेड कि prismatic compass होता क्या है। तो prismatic compass एक हमारा पोर्टेबल मैग्नेटिक कंपास होता है। मैग्नेटिक कंपास का टाइप ही होता है prismatic compass, जिसका यूज हम क्या करते हैं, compass surveying के अंदर यूज करते हैं। तो जो हमारा prismatic compass होता है वो हमारा एकदम लाइट वेट कंपास होता है। उसको हम हैंड के अंदर भी यूज कर सकते हैं, एज ए हैंड इंस्ट्रूमेंट भी उसका हम यूज कर सकते हैं, या उसे हम ट्राइपॉड के ऊपर फिट करके भी उसका हम यूज कर सकते हैं। जो हमारा prismatic compass होता है वो सर्कुलर शेप में होता है और जो उसका डायमीटर होता है वो कितना होता है, 85 mm से लेकर 110 mm के बीच में उसका डायमीटर होता है। और इसके आजू बाजू क्या होता है, एक मेटल का बॉक्स बना होता है जो कि नॉन मैग्नेटिक मेटल होता है, जिससे जो हमारे अंदर जो ग्रेजुएटेड रिंग रहेगी या जो हमारी मैग्नेटिक नीडल रहेगी उसके ऊपर कोई अफेक्ट नहीं आए, इसलिए जो इसका बॉक्स रहेगा वो कैसा रहेगा, नॉन मैग्नेटिक मेटल का बना हुआ रहेगा। और जो हमारा prismatic compass होता है उसे prismatic compass इसलिए बोलते हैं क्योंकि इसके अंदर क्या होता है, एक प्रिज्म यूज होता है, जिसका यूज हम किसके लिए करते हैं, रीडिंग लेने के लिए करते हैं। प्रिज्म की हेल्प से हम क्या करेंगे, इसमें रीडिंग लेंगे। और जो हमारा प्रिज्म होता है वो कहाँ लगा रहता है, वो आईवेन के पास लगा रहता है, जिससे हम साइटिंग और रीडिंग एक ही साथ कर सकते हैं साइमल्टेनियसली, बस पोजीशन चेंज करनी पड़ेगी। तो जो prismatic compass होता है वो आपको आपकी स्क्रीन पर देखने मिल रहा होगा कि कैसा दिखाई देता है। तो ये आपको prismatic compass देखने मिल रहा होगा। अब इसके अंदर कौन कौन से कंपोनेंट्स होते हैं, कौन सा कंपोनेंट कहाँ होता है, उससे रिलेटेड मैंने यहाँ पे दो इमेजेस का यूज किया हुआ है, जिसमें आपको एक इमेज में क्रॉस सेक्शन देखने मिल रहा होगा और सेकेंड इमेज में आपको आइसोमेट्रिक व्यू देखने मिल रहा होगा prismatic compass का। तो अब देख लेते हैं prismatic compass में जो आउटर होगा वो क्या होगा, हमारा एक मेटल का बॉक्स बना होगा, ब्रास मेटल का, जो क्या होगा, नॉन मैग्नेटिक मेटल होगा। अब इसके अंदर एक नीडल होगी, एक ग्रेजुएटेड रिंग होगी, जिसके ऊपर क्या लिखे होंगे, रीडिंग्स लिखी होंगी। और वो रीडिंग हम किसकी हेल्प से पढ़ेंगे, वो रीडिंग हम पढ़ेंगे प्रिज्म की हेल्प से। इसलिए इस टाइप के कंपास को हम क्या बोलेंगे, prismatic compass बोलेंगे। और prismatic compass कौन से कंपास का टाइप होगा, मैग्नेटिक कंपास का टाइप होगा। अब इसके कौन कौन से मेजर पार्ट्स या कंपोनेंट्स होंगे वो भी आपको स्क्रीन पर देखने मिल रहे होंगे।
तो ये सबसे पहले हमारा आउटर क्या आ गया, मेटल का बॉक्स आ गया। ये यहाँ पे क्या आएगा, हमारा प्रिज्म आएगा, जो कि आपको यहाँ पे देखने मिल रहा है। ये आ गया हमारा प्रिज्म, ये आ गया हमारा आई वेन, एक तरफ आएगा हमारा ऑब्जेक्ट when, जिसमें क्या लगा रहेगा, हॉर्स हेयर लगा रहेगा। ये आपको देख रहा होगा ऑब्जेक्ट when, इस साइड का ये आ गया हमारा ऑब्जेक्ट when. यहाँ पे इसका एडजस्टेबल मिरर होगा। यहाँ पे हमारे क्या लगे होंगे, कलर सनग्लासेस लगे रहेंगे। और यहाँ पे इसके बीच में आता है एक हॉर्स हेयर, जो किसके लिए यूज होता है, साइटिंग के लिए यूज होता है। इसके ऊपर होगा ग्लास का कवर। कंपास के ऊपर जो फॉरेन पार्टिकल आएंगे उससे सेफ रखने के लिए हम क्या करेंगे, इसके ऊपर ग्लास का कवर प्रोवाइड करेंगे। ये आ गई हमारी ग्रेजुएटेड रिंग, जिसके ऊपर क्या लिखा हुआ है, सारे यहाँ पे डिग्री और हाफ डिग्री अंदर क्या लिखे हुए, इसके अंदर मेजरमेंट्स लिखे हुए कि कौन सा मेजरमेंट हम कैसे कैलकुलेट करेंगे। उसके ऊपर एक मैग्नेटिक नीडल भी आएगी जिसका हम यूज करेंगे। यहाँ पे आ गया इसका पिवट, यहाँ पे इसकी spring brake, brake pin etcetera, ये सारी चीजें यहाँ पे आपको गिवन है। मेन इंपॉर्टेंट चीजें आपको यहीं पे देखने मिल रही होगी। और साथ में यहाँ पे आता है फोकसिंग स्टड, जिसका यूज हम किस लिए करते हैं, फोकस को एडजस्ट करने के लिए हम इसका यूज करते हैं। तो ये सारे मेन इंपॉर्टेंट पार्ट्स थे इसके, metal box, prism, eye vane, object vane, horse hair, glass cover, sun glasses, graduated ring etcetera. ये सारे के हमारे मेन पार्ट्स थे prismatic compass के। अब इनको भी थोड़ा डिटेल में समझ लेते हैं और उसके बाद हम समझेंगे कि prismatic compass को एडजस्ट कैसे किया जाता है जब हम इसका यूज करेंगे। और एक और इंपॉर्टेंट बात, जो prismatic compass के अंदर जो हम मेजरमेंट करेंगे बियरिंग्स, वो किसके अंदर मेजर की जाएगी, वोल सर्कल बियरिंग के अंदर इसको कैलकुलेट करेंगे। यानी 0 से 360 डिग्री के अंदर हम क्या करेंगे, सारा रीडिंग कैलकुलेट करेंगे। तो जो मेजर पार्ट्स है, फर्स्ट आएगी मैग्नेटिक नीडल। तो मैग्नेटिक नीडल कैसी होगी वो भी हम समझ लेते हैं। Magnetic needle of bore type supported over centrally situated pivot made of a hard steel is provided. Magnetic needle हमारी कौन सी होगी, बोर टाइप की मैग्नेटिक नीडल होगी जो सेंटर में लगी होगी। किसके ऊपर लगी होगी, पिवट के ऊपर, एकदम हार्ड स्टील से बनी हुई। Then graduated ring, अब जो ग्रेजुएटेड रिंग होगी वो किसकी बनी होगी वो भी हम देख लेते हैं। A graduated aluminium ring is attached with the needle and it is divided into degrees and half degrees. The graduation start from 0 mark at south end of the needle and they run clockwise, so the 90 degree, 180 degree and 270 degree are marked respectively at west, north and east. तो जो ग्रेजुएटेड रिंग होगी वो किससे बनी होगी, एल्यूमिनियम रिंग की बनी होगी और किससे अटैच होगी, नीडल से अटैच होगी। और इसके अंदर मैंने बोला था मार्किंग कैसी होगी, 0 डिग्री से 360 डिग्री के बीच में इसके अंदर मार्किंग होगी, क्योंकि इसके अंदर जो हम रीडिंग लेंगे किसके अंदर लेते हैं हम, वॉल सर्कल बियरिंग के अंदर इसके अंदर रीडिंग ली जाएगी। Then eye vane and object vane, अब आई वेन और ऑब्जेक्ट when क्या होंगे वो भी देख लेते हैं। तो आई वेन पे हम क्या होंगे, आई वेन पे हमारा ऑब्जर्वर सर्वेयर खड़ा होगा जो उसको क्या करेगा, ऑब्जर्व करेगा सामने वाले ऑब्जेक्ट पे। और ऑब्जेक्ट when का होगा एकदम डायरेक्टली इसके अपोजिट साइड में होगा, जो एक दूसरे के अपोजिट होंगे। Then जो आई वेन के पास ही क्या होता है, एक छोटा सा प्रिज्म लगा हुआ होता है जिसकी हेल्प से हम क्या करते हैं, रीडिंग मेजर करते हैं।
नेक्स्ट है हमारा एडजस्टेबल मिरर्स। तो एडजस्टेबल मिरर क्या है वो भी देख लेते हैं। A hinge mirror with sighting और ऑब्जेक्ट when is provided. तो इस सेकंड फिगर में आपको दिख रहा होगा एडजस्टेबल मिरर, वो कहाँ पर है, हमारे ऑब्जेक्ट when के पास में हुए। तो जो ऑब्जेक्ट when के पास जो मिरर लगा हुआ है वही कि हमारा एडजस्टेबल मिरर है। वो किसके लिए करेंगे हम, जब हम साइटिंग करेंगे वहां पे उस टाइम पे ये हमारा यूज में आएगा। Then focusing stud, focusing stud किधर लगा हुआ है, हमारे आई वेन के नीचे लगा हुआ होता है, वहां पे हमारा फोकसिंग स्टड होता है। It is provided to adjust the eye sight of the different person. Her person का अपना अपना पर्सपेक्टिव होगा, तो उसके हिसाब से क्या कर सकता है, जो कंपास का फोकसिंग पॉइंट है उसको सेट कर सकता है। Break pin, it is provided to stop the oscillation of the ring. जो हमारे रिंग का ऑस्किलेशन होगा, दोलन होगा, उसको रोकने के लिए हम क्या करेंगे, ब्रेक पिन का यूज करेंगे, जो कि यहाँ पे आपको प्रोवाइड की होगी, जो कि आपको ये वाली इमेज में अंदर देखने मिल रहा होगा। Then glass cover, it is provided at the top so that dust particles can't enter the compass box. जो हमारे डस्ट पार्टिकल होंगे वो कंपास बॉक्स के अंदर एंटर ना कर पाए, इसलिए हम क्या करेंगे, उसको एक ग्लास कवर से उसको ढक देंगे, ग्लास कवर उसके ऊपर प्रोवाइड कर देंगे हमारे मेटल बॉक्स के ऊपर। Next prism, it is used to read graduation on a ring and to take exact reading by compass. जैसा कि मैंने अभी आपको बताया, prismatic compass के अंदर प्रिज्म यूज होगा और प्रिज्म की हेल्प से हम क्या करेंगे, रीडिंग कैलकुलेट करेंगे, यानी हम रीडिंग को मेजर करेंगे। और इसके अंदर एक होगा हॉर्स हेयर, तो हॉर्स हेयर किसके लिए यूज होगा, वो ऑब्जेक्ट when के अंदर लगा होगा जो हमारी साइटिंग के लिए यूज होगा। और मेटल बॉक्स जिसका पूरा हमारा क्या बना है, कंपास बना है। और जो मेटल बॉक्स होगा वो किसका बना होगा, नॉन मैग्नेटिक मेटल का बना होगा, जैसे ब्रास मेटल हो सकता है। अब आपको समझ में आ गया हमारा prismatic compass क्या है, उसके कौन कौन से मेजर पार्ट्स थे, वो सभी आपको समझ में आ गए होंगे। लेकिन अब prismatic compass को एडजस्ट कैसे किया जाता है, जब हम उसका यूज करेंगे, जब हम साइड पे उसको लगाएंगे तो हमको कैसे पता चलेगा कि इसके अंदर जो रीडिंग आ रही है एकदम एक्यूरेट है, सही है गलत। तो उसके लिए भी हमें कुछ एडजस्ट करना पड़ेगा पहले। तो एडजस्ट कितना टाइप के होते हैं वो देख लेते हैं। तो एडजस्ट मेनली दो टाइप से होंगे। एक होगा हमारा टेम्पररी एडजस्टमेंट, जो हम हर साइड पे अलग अलग होगा, क्योंकि हम हर बार साइड चेंज करेंगे तो उसमें कुछ ना कुछ लेवल सेंटर में कुछ ना कुछ प्रॉब्लम आएगी, तो हमें हर बार जब भी हम इंस्ट्रूमेंट को शिफ्ट करेंगे हमें टेम्पररी एडजस्टमेंट करने ही पड़ेंगे। और सेकंड आएगा हमारा परमानेंट एडजस्टमेंट। तो परमानेंट एडजस्टमेंट में क्या होगा, जो हमारा इंस्ट्रूमेंट है उसको परमानेंट एडजस्ट करना है, जैसे उसकी नीडल को एडजस्ट करना, उसके पिवट पॉइंट को एडजस्ट करना, ये क्या हो गया हमारे परमानेंट हो गए। उसको एक बार कर दिया तो हमें दोबारा करने की जरूरत नहीं पड़ेगी जब तक कि उनके अंदर कोई एरर ना आए। तो सबसे पहले हम टेम्पररी एडजस्टमेंट को समझ लेते हैं। तो टेम्पररी एडजस्टमेंट में क्या क्या होंगे, मेन तीन चीजें होंगी। सबसे पहले हमको सेंटरिंग करनी है, then हमको लेवल रखना है और then हमें फोकस करना है प्रिज्म का। फर्स्ट सेंटरिंग। तो सेंटरिंग सभी को पता है कैसे यूज होती है। तो जहाँ पे भी हम जिस ट्राइपॉड पे, जैसे मान लो ये हमारा ट्राइपॉड है, यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, इसको हम फिक्स कर रहे हैं, किसको, हमारे prismatic compass को यहाँ पे हम फिक्स करेंगे। तो उसको एकदम सेंटर में रखेंगे। तो सेंटर कैसे होगा, जो हमारा इसका सेंटर होगा वहाँ पे हमारा एक पेग लगा होगा और हम पे क्या करेंगे, यहाँ से फ्रीली प्लम बॉब को छोड़ देंगे, जिससे वो एकदम सेंटर में आके रुकेगा। तो जहाँ पे जो सेंटर में आके रुकेगा उसकी एक्यूरेट सेंटरिंग हम कर लेंगे प्लम बॉब की हेल्प से, और उस हिसाब से हम क्या कर देंगे, उस prismatic compass को वहां पे फिक्स आउट कर देंगे उसके सेंटर में।
अब नेक्स्ट आएगा हमारा लेवलिंग। अब लेवल कैसे हम करेंगे? लेवल के लिए हम बबल ट्यूब का भी यूज़ कर सकते हैं। अगर बबल ट्यूब है तो उसका यूज़ करके भी हम उसका लेवल चेक कर सकते हैं, या हम उसको हैंड के थ्रू सीधे चेक कर सकते हैं कि जो हमारी ग्रेजुएटेड रिंग है वो एकदम फ्रीली स्विंग हो रही है, फ्रीली मूव हो रही है कि नहीं हो रही है। अगर एकदम फ्रीली मूव हो रही है बिना एजेस को टकराए हुए तो क्या है, जो हमारा कंपास एकदम लेवल है। और वरना अगर वो कुछ ना कुछ उसमें थोड़ा एरर आ रहा है तो हम क्या कर सकते हैं, उसको थोड़ा आगे पीछे करके उसको लेवल में कर सकते हैं। यह सबसे बेस्ट एग्जाम्पल हमारा क्या रहेगा, बबल ट्यूब का भी हम यूज़ कर सकते हैं। अगर जो हमारा बबल एकदम बीच में आ रहा है तो जो हमारा अलाइन है लेवल एकदम सही है, तो इसी टाइप से हम लेवलिंग करेंगे। Then next है फोकसिंग प्रिज्म। अब फोकसिंग प्रिज्म के लिए हमारे क्या होता है, जो हमारा prismatic compass होता है उसमें एक फोकसिंग स्टड लगा होता है, क्योंकि हर पर्सन के लिए अपना अपना एक फोकस पॉइंट अलग अलग होगा, तो उस हिसाब से उसको फोकस करने के लिए क्या होता है, फोकसिंग स्टड लगा होता है प्रिज्म के पास में ही नीचे, जो हमारे कहाँ पे होगा, आई वेन के पास में होगा। तो उसका यूज करके हम क्या कर सकते हैं, हम प्रिज्म को फोकस कर सकते हैं कि जो रीडिंग आ रही है एकदम सही आ रही है या नहीं। तो ये क्या हो गया हमारे टेम्पररी एडजस्टमेंट, जो कि हमको हर बार अलग करना पड़ेगा, क्योंकि जैसे हम इंस्ट्रूमेंट को शिफ्ट करेंगे तो वहाँ का लेवल कुछ अलग होगा, वहाँ का सेंटर भी कुछ अलग होगा, और जो फोकस है पर्सन और सर्वेयर के ऊपर डिपेंड कर सकता है। अब नेक्स्ट आएंगे हमारे परमानेंट एडजस्टमेंट। अब परमानेंट एडजस्टमेंट में क्या होता है, जो हमारे परमानेंट एडजस्टमेंट होंगे वो surveyor compass के लिए भी सेम होंगे जो हमारे prismatic compass के होंगे। तो prismatic compass और surveyor compass के लिए कॉमन है, तो कॉमन परमानेंट एडजस्टमेंट क्या है वो हम देख लेते हैं। First, adjustment in levels. As in prismatic compass there are no level tubes, so there is no need of adjustment of level. अब जो हमारे prismatic compass आएगा उसके अंदर कोई लेवल ट्यूब्स होंगे ही नहीं। जब लेवल ट्यूब्स ही नहीं होंगे तो हमें क्या करना है, हमें वो एडजस्टमेंट ऑफ लेवल करना ही नहीं, क्योंकि ऑटोमेटिक सेट है। Next, adjustment of needle and pivot point. The needle in prismatic compass can't be straight. अब जो हमारा prismatic compass की जो नीडल होती है एकदम ब्रॉड टाइप की नीडल होती है, तो उसको स्ट्रेट करने की जरूरत नहीं, क्योंकि वो ऑटोमेटिकली वहां से फिक्स होकर आई हुई है, एडजस्ट होकर आई हुई है। Then adjustment of sight vanes. The sight vanes in prismatic compass are not adjustable. अब जो इसमें साइट when होंगे वो एडजस्टेबल नहीं होंगे। इसमें कौन कौन से होते हैं, एक आई वेन होता है, एक ऑब्जेक्ट when होता है, जो कि एक दूसरे के अपोजिट में होते हैं एक ही डायरेक्शन में, जिससे हम साइटिंग का यूज कर सकते हैं, जो कि ऑटोमेटिकली सेट है। तो ये आ गए इसके एडजस्टमेंट, कौन कौन से, टेम्पररी एडजस्टमेंट और परमानेंट एडजस्टमेंट। टेम्पररी में कौन कौन से, सेंटरिंग, लेवलिंग और फोकसिंग। और परमानेंट में कौन से, adjustment of pivot point, adjustment of needle, adjustment of level and adjustment of sight vanes etcetera. ये सारी चीजें आ गई इसकी परमानेंट एडजस्टमेंट के अंदर। इसके अलावा prismatic compass के कौन कौन से मेजर पार्ट्स होते हैं वो भी मैंने आपको समझा दिए, और prismatic compass होता क्या है उसकी भी एक मैंने एक शॉर्ट डेफिनेशन आपको समझा दी। और एक और इंपॉर्टेंट बात जो मैंने आपको नहीं बताई कि जो हमारा prismatic compass होता है उसका लिस्ट काउंट कितना होता है, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कि आपको पता होना चाहिए, आपको कहीं भी पूछा जा सकता है ऑब्जेक्टिव के फॉर्म में। तो जो prismatic compass होता है उसका लिस्ट काउंट कितना होता है, 30 मिनट्स का उसका लिस्ट काउंट होता है। ये आपको पता होना चाहिए कि prismatic compass का लिस्ट काउंट कितना होगा, 30 मिनट्स का। और जो हमारा prismatic compass होगा उसका जो सर्कुलर बॉक्स होगा उसका डायमीटर कितना होगा, 85 mm से लेके 110 mm के बीच में।
और थर्ड क्वेश्चन क्या बन सकता है कि जो हमारा prismatic compass होगा उसके अंदर जो रीडिंग ली जाती है वो कौन से बियरिंग के फॉर्म में ली जाती है, वो वोल सर्कल बियरिंग के फॉर्म में ली जाती है। और prismatic compass के अंदर एक प्रिज्म लगा होता है, ये आपको पता है। और prismatic compass में हम साइटिंग और रीडिंग साथ में ही कर सकते हैं। तो ये चीजें आपको पता होनी चाहिए जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीजें हैं कि prismatic compass का लिस्ट काउंट कितना होगा 30 मिनट्स का, उसका जो मेटल बॉक्स होगा उसका डायमीटर कितना होगा 85 mm टू 110 mm, और prismatic compass के अंदर रीडिंग साइटिंग साथ में ली जा सकती है एटसेट्रा। ये सारी चीजें आपको पता होनी चाहिए। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही। I hope आपको prismatic compass पूरा डिटेल में अच्छे से समझ में आ गया होगा कि prismatic compass क्या होता है। तो नेक्स्ट वीडियो में हम surveyor compass को भी ऐसे थोड़ा डिटेल में समझ लेंगे। तो वीडियो अगर आपके लिए हेल्पफुल है और वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को जरूर लाइक करना, साथ ही इस वीडियो से रिलेटेड अगर आपका कोई डाउट हो तो आप उसे कमेंट करके पूछ सकते हो। इसके अलावा अगर आप हमारे चैनल पर नए तो चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करना और साथ में बेल का आइकन प्रेस कर देना, जिससे कि आपको आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन मिल सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक आप सभी अपना ध्यान रखना। Thank you so much.